एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel physical education with Nikhil में। मैं हूं nikhil badhwar और आज की इस वीडियो में हम बहुत ही important topic Khelo India programme के बारे में पढ़ेंगे। यानी इस वीडियो में हम Khelo India से संबंधित हर चीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि ये स्कीम क्या है, किसने इसको स्टार्ट किया, क्यों किया, क्या-क्या इसके objectives हैं, क्या-क्या इसकी डायमेंशंस हैं, यानी इसको कितने हिस्सों में बांटा गया है, और Khelo India खेलने वाले खिलाड़ी को क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, यानी हम हर चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। तो सबसे पहले जानते हैं कि Khelo India Programme क्या है। तो Khelo India Programme एक National yojana या फिर स्कीम है जो कि India में sports की development के लिए बनाई गई है। इस स्कीम को सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया है और ये 2018 में sports minister colonel Rajyavardhan Singh Rathore ji के द्वारा Delhi में लॉन्च की गई थी। और इस स्कीम को लॉन्च करने का मेन एम था कि India में sports के कल्चर की development करनी, उसका विकास करना। इस स्कीम को इंडियन गवर्नमेंट ने इसलिए शुरू किया क्योंकि उनके हिसाब से sports एक national development, economic development, community development और individual development का ज़रिया है। तो इसके लिए हमारी Union Cabinet ने Rajiv Gandhi Khel Abhiyan, Urban Sports Infrastructure Scheme और National Sports Talent Search System Programme को मर्ज करके उसको ज़्यादा मजबूती देकर एक Khelo India Programme का निर्माण किया। ये प्रोग्राम sports के क्षेत्र में एक्सीलेंस लाने के लिए लाया गया और इसके साथ साथ ये sports for all को भी प्रमोट करता है। आगे हम देखते हैं कि Khelo India Programme को कौन-कौन सी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। तो इसे कुल 12 हिस्सों में डिवाइड किया गया है, जिसमें से सबसे पहला है Playfield Development, यानी ये भी Khelo India Programme के अंडर ही आता है कि देश के अंदर जितनी भी प्ले फील्ड्स हैं उनकी development की ओर काम करना, कि खेलने के लिए जगह का निर्माण करना और अगर जगह बनी हुई है तो उसको अच्छी तरह से मेंटेन रखना। अगली कैटेगरी है support to national, regional, state sports academics, यानी national, regional, state level पर sports को एकेडमिकली भी सपोर्ट करना।
आगे है Community Coaching Development, यानी कोचिंग कम्युनिटी की डेवलपमेंट के लिए भी काम करना। इसके बाद है State Level Khelo India Centers, यानी स्टेट लेवल पर भी Khelo India के सेंटर्स का निर्माण करना। अगली कैटेगरी है physical education of school children, यानी स्कूल के बच्चों की Physical Education पर भी ध्यान देना। अगला है Sports for Women, यानी स्पोर्ट्स के अंदर वुमेन पार्टिसिपेशन को भी प्रमोट करना। अगली कैटेगरी है Annual Sports Competition, यानी Sports Competition को एनुअली हेल्ड करवाना। इसके बाद है promotion of sports among people with disabilities, यानी जिन लोगों में किसी भी तरह की डिसेबिलिटी है उस डिसेबिलिटी को दूर करने के लिए, उसके भाव को दूर करने के लिए और उनके अंदर एक एबिलिटी की भावना जगाने के लिए उन्हें खेलने के लिए प्रेरित करना। आगे आ जाता है टैलेंट सर्च एंड डेवलपमेंट, यानी देश के अंदर छिपे हुए टैलेंट को बाहर निकालना और उसकी डेवलपमेंट के लिए काम करना। अगली कैटेगरी है sports for peace and development, sports को शांति और विकास के लिए अपनाना। सेकंड लास्ट कैटेगरी है utilization and upgradation of sports infrastructure, यानी स्पोर्ट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करना, उसको समय समय पर अपग्रेड करते रहना, उसकी क्रिएशन करना और उसकी यूटिलाइजेशन करना। और लास्ट कैटेगरी है promotion of rural and indigenous tribal games, यानी रूरल और ट्राइबल गेम्स को भी प्रमोट करना। आगे हम इसकी एलिजिबिलिटी को पढ़ते हैं कि Khelo India Programme में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। तो सबसे पहले अगर कोई कैंडिडेट जिसकी एज 17 से कम है वो अंडर 17 कैटेगरी में पार्टिसिपेट कर सकता है, और जिस कैंडिडेट की एज 21 से कम है वो अंडर 21 कैटेगरी में पार्टिसिपेट कर सकता है। आगे हम इसके ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले जानने वाली बात यह है कि ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यानी ये जो स्कीम है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही लागू की गई है और इस प्रोग्राम की फंडिंग सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही की जाती है। इस स्कीम के अंदर 1000 मोस्ट डिजर्विंग स्पोर्ट्स पर्सन्स को हर साल स्कॉलरशिप दी जाती है, जिसकी amount 5 lakh rupees per annum for 8 consecutive years होती है।
यानी आने वाले आठ सालों तक उस प्लेयर को पाँच लाख रुपए हर साल मिलते रहेंगे। इस स्कीम को लागू करने का कारण एक एथलीट की, एक प्लेयर की लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट करना है, जिससे कि वो पूरी तरह अपनी गेम की ओर फोकस कर सके और आने वाले समय में अपने देश का नाम रोशन करे। ये प्रोग्राम स्पोर्टिंग सेंटर के लिए 20 यूनिवर्सिटीज़ को आइडेंटिफाई और प्रमोट करता है। स्पोर्ट्स की प्रमोशन के लिए इस प्रोग्राम के under latest user friendly technology भी यूज़ होती है, जैसे कि जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम जिसको जीआईएस कहते हैं, जिससे कि हमें मदद मिलती है कि स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को कहाँ पर लोकेट करना चाहिए। इसके अलावा यूज़र फ्रेंडली वेबसाइट का भी निर्माण किया गया है, या फिर national sports talent search portal बनाया गया है, या फिर किसी भी स्पोर्ट्स की ट्रेनिंग के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए मोबाइल ऐप्स भी बनाए गए हैं। इस प्रोग्राम के द्वारा स्कूल और कॉलेजेस को इनकरेज किया जाता है कि वो हाई स्टैंडर्ड के Sports Competition अपने इंस्टीट्यूट में ऑर्गेनाइज करवाएं। इस प्रोग्राम का ये भी फोकस है कि वो एक एक्टिव पॉपुलेशन का निर्माण करें जिनका एक हेल्दी लाइफस्टाइल हो। इस पर्पस के लिए एक नेशनल फिटनेस ड्राइव भी प्लान किया गया है, जिसमें वे बच्चे जो कि 10 से 18 साल के बीच में आते हैं उनकी फिजिकल फिटनेस को चेक किया जाता है और उसमें कमी होने पर उन्हें फिटनेस एक्टिविटीज़ के बारे में भी बताया जाता है। पूरे स्पोर्ट्स इकोसिस्टम को इम्पैक्ट करना इस प्रोग्राम का एम है, जिसमें कि sports economy, competition structure, talent identification, coaching और इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्लूडेड है। इसके अलावा इस प्रोग्राम के अंडर ये भी आता है कि जो युवा डिस्टर्ब्ड एरियाज में रहते हैं उनको स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ में एंगेज करना, जिससे कि वे लोग भी नेशन को बिल्ड करने का एक पार्ट बन सकें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक बार चैनल पर भी विजिट ज़रूर करें, वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स की अलग-अलग प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching and take care.